Hello students, welcome to my channel. Question number 17 है, find the twentieth term from the last term of the AP three eight thirteen two fifty three. यहाँ पर हमें ना ट्वेंटियथ टर्म बतानी है इस एपी की, लेकिन कहाँ से बतानी है? लास्ट टर्म से बतानी है, यानी कि पीछे से हमें ट्वेंटियथ टर्म बतानी है, आगे से नहीं बतानी है। तो इसके लिए सबसे ईजी है कि आप जो पीछे वाले टर्म को ए वन मान लो, मान लो कि फर्स्ट टर्म हमारी जो है वो है टू फिफ्टी थ्री। Then D कैसे निकालेंगे? देखो यहाँ पर हमें दिख रहा है कि फाइव फाइव का डिफरेंस आ रहा है, थ्री में हम फाइव प्लस कर रहे हैं तो एट आ रहा है, एट में फाइव प्लस कर रहे हैं तो थर्टीन आ रहा है। लेकिन अगर हम पीछे से डी निकालेंगे तो इस तरफ से क्या आ रहा है, प्लस में फाइव आ रहा है। कैसे मैं आपको बताती हूँ, देखो डी कैसे आएगा, A two minus A one करके आता है। तो ए टू हमारा यहाँ पर, तो अगर हम आगे से देखें तो eight minus three equal to five आ जाता है। अगर मैं इसी को पीछे से निकालूँ क्या होगा, वो पीछे से पाँच पाँच कम होते जाएंगे, आगे से अगर पाँच पाँच प्लस हो रहे हैं तो पीछे से क्या होगा, पाँच पाँच कम होते जाएंगे। यहाँ पर क्या आ जाएगा, डी हमारा जो ओरिजिनल डी निकलेगा वो निकलेगा माइनस फाइव। तो हमें अपना डी पता चल गया कि डी हमारा कितना निकलेगा, माइनस फाइव आएगा, और ए हमें पता चल गया कि टू फिफ्टी थ्री आएगा। अब हमें फॉर्मूला लगाना है अपना सेम वही जो हम तक लगाते आ रहे हैं, A N equal to A plus N minus one और डी। अब यहाँ पर हमें क्या निकालना है, ए ट्वेंटी निकालना है। यहाँ पर ए की जगह हम लिखेंगे अपना टू फिफ्टी थ्री प्लस एन की जगह हम लिख देते हैं ट्वेंटी माइनस वन और डी की जगह हम लिख देते हैं माइनस फाइव। सॉल्व कर लेते हैं। देखो टू फिफ्टी थ्री प्लस ट्वेंटी में से एक गया तो बच गया नाइनटीन, माइनस फाइव है, ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा। टू फिफ्टी थ्री प्लस माइनस कितना हो गया, माइनस नाइन, नाइनटीन फाइव जो होता है नाइन्टी फाइव। माइनस करेंगे तो देखो क्या आता है, थर्टीन में से फाइव गया एट आ गया, यहाँ बचा फोर, तो फोर्टीन में से नाइन गया तो आ गया फाइव और गया वन। तो ये हो गई हमारी एट ट्वेंटी टर्म जो होगी वो होगी वन फिफ्टी एट। मीन्स जो पीछे से ट्वेंटी टर्म पे जो नंबर आएगा वो आएगा वन फिफ्टी एट। लिखेंगे one fifty eight is the twentieth term from the last term. ये हो गया हमारा आंसर।